हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Anam Logic में। दोस्तों आज का जो वीडियो है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बहुत सारे लोग अपने जो डिस्क्रिप्शन में वो इस तरीके का लिख देते हैं, disclaimer copyright act 1976 fair use section 107 107 section के तहत हम ये डाल देंगे तो हमें copyright स्ट्राइक नहीं आएगा वगैरह वगैरह। तो दोस्तों मैं आज इस disclaimer के बारे में पूरा डिटेल में आज आपको इस वीडियो में कंप्लीटली समझा दूंगा क्या disclaimer डालने से copyright स्ट्राइक नहीं आएगा। तो दोस्तों मेरा जवाब है कि disclaimer डालने से भी आपको copyright स्ट्राइक आ सकता है। अब आप इस वीडियो को लास्ट तक देखना और आपको समझा दूंगा कि ये एक्चुअली किसके लिए बना है और ये जो सेक्शन बना है 107 और copyright स्ट्राइक एक्ट जो बना है 1976, ये किस लिए बना है और हम इसका इस्तेमाल कब और क्यों यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए दोस्तों ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए मेरे चैनल Anam Logic को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो लास्ट तक देखिए ताकि आपको disclaimer के बारे में पूरी जानकारी मिले। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया कि disclaimer, ठीक है, disclaimer डालने से कोई भी बंदा अगर disclaimer डालता है और किसी का भी वीडियोस या सॉन्ग यूज़ कर सकता है तो उसको स्ट्राइक नहीं आएगा। तो मैं 101% बोलूँगा, अगर वो बंदा अगर चाहता है जिसका आपने वीडियो या सॉन्ग यूज़ किया, अगर वो बंदा चाहता है तो आपको copyright स्ट्राइक दे सकता है। तो फिर सवाल ये पैदा होता है कि भाई ये क्या चीज़ है कि ये disclaimer हर कोई क्यों बोलता है कि अपने चैनल के डिस्क्रिप्शन में डालो, ऐसा क्यों बोलता है कि ये fair use के लिए है। ठीक है, वो फला फला के एक्ट भी बताता है कि एक्ट 1976 section 107, ये सारी चीज़ें बताता है। तो ये एक्चुअल में क्यों बताता है और इसका इस्तेमाल क्या है और इससे हमको क्या फ़ायदा है? तो मेरा भाई मैं आपको इसका साफ साफ जवाब देता हूँ, ये जो चीज़ है वो fair use के लिए की जाती है। जैसे कि फॉर एग्जांपल अभी हाल ही में 2-3 दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था कि मेरा जो फ्रेंड है उसका जो चैनल है डीमोनेटाइज हो गया है और उसको मेल आया है उसके पास, लेकिन मैंने उससे ये बात कहा था कि भाई ये मेल मुझे दे दो, मैं इसे क्या करूँगा, fair use के तौर पर आपका जो मेल है यहाँ पे शो करूँगा कि भाई इस तरह की गलती आप लोग मत कीजिए। और मैंने disclaimer भी डाल दिया कि भाई मैं ये मेल बताऊँ, जबकि वो चीज़ मेरी नहीं थी, वो उस बंदे की चीज़ थी। वो बंदे ने सारा का सारा मेल मुझे दे दिया कि, और ये भी बोला कि आप लोगों को fair use यानी एक एजुकेशन पर्पस के लिए आप बता सकते हो। आप पता है छोटा सा गूगल का एक वो भी ले लेते हो, आप कोई भी वेबसाइट से जाके कॉपी करके या कोई भी इमेजेस आप ले लेते हो, लेकिन उसको आप एक एजुकेशन पर्पस के तौर पर आप यूज़ करते हो कि भाई, और बीच में disclaimer डाल सकते हो, क्योंकि आपको भी अच्छी तरह पता है कि कोई भी बंदा, जैसे कि एक बंदे मिस्टर ए ने एक म्यूज़िक बनाया, मिस्टर बी ने उसको इस्तेमाल किया, मिस्टर ए को पता चल गया, ठीक है, कि ये बंदे ने मेरा म्यूज़िक, मिस्टर बी ने मेरा म्यूज़िक यूज़ किया है, तो मिस्टर ए क्या करेगा, उसको copyright स्ट्राइक दे सकता है। लेकिन मिस्टर बी चाहे तो उससे बात करेगा कि भाई पहले ये पता करेगा कि ये कंटेंट किसका है, उसको पता चल जाएगा तो उससे बात करेगा मिस्टर ए से कि भाई मैं आपका ये वीडियो से या ये सॉन्ग ये मैं यूज़ कर सकता हूँ। तो मिस्टर ए क्या करेगा, अगर वो तैयार हो जाता है तो वो कुछ चंद पैसे मांगेगा कोई आगे के तू भला यूज़ कर, लेकिन मेरे को इतने रुपए मुझे दे दे, मैं तेरे को रिटर्न में लिख के दे दूंगा। और उसको रिटर्न में आपको कोर्ट में जाके रिटर्न में मिस्टर बी को मिस्टर ए से रिटर्न में लेना पड़ेगा और वो YouTube में सबमिट करना पड़ेगा, तब जाके वो उसे कहीं पे भी यूज़ कर सकता, क्योंकि उसके पास रिटर्न में लिखा हुआ है, जिसका भी कंटेंट है उसका रिटर्न में लिखा हुआ है, ठीक है। तो वो होता है एक सीधा तरीका और सही तरीका। सॉन्ग्स वगैरह इसी तरीके से लोग यूज़ करते हैं, ठीक है। हमें जो हमारा चलता है एक्ट, copyright एक्ट 1957 चलता है, जो कि इसकी बाकायदा ऑफिस भी और आप ऑनलाइन भी आप copyright को क्लेम कर सकते हो। लेकिन दोस्तों यहाँ पे देखिए एक और चीज़ है जो disclaimer होता है, हम किसकी भी वीडियोस को यूज़ कर सकते हो। जैसे कि copyright में सरकार ने थोड़ी सी ढील भी दी है। ढील कैसी दी है, जैसे कि आपने देखा होगा कि बहुत सारे रिएक्शन चैनल्स होते हैं, उसमें दूसरों की वीडियोस होती है और उसके ऊपर बंदा रिएक्ट करता है, ठीक है, और उसमें disclaimer डाल देता है कि मैं एक fair use के लिए इसे यूज़ कर रहा हूँ करके, ठीक है। तो उस बंदे का जो क्लिप होता है, जैसे कि हर एक देश होता है पूरी दुनिया में अलग अलग copyright के सेक्शन होते हैं। जैसे यूएसए में भी आपको पता है कि अगर कोई भी बंदा मीडिया का बंदा होता है और वो कोई चीज़ के बारे में बात करना होता है और उसको साबित करना पड़ता है कि भाई मैं इस चीज़ के बारे में बात कर रहा हूँ, वो छोटी सी क्लिप चला सकता है उसको, मतलब कि आपका फेस मतलब 100 में से 75% आपका वीडियो होना चाहिए और साइड में छोटा सा वीडियो उसका होना चाहिए जिसके बारे में आप बता रहे हो। इसी तरीके से रिएक्शन चैनल भी चलता है। रिएक्शन चैनल भी आपने बहुत सारा देखा होगा कि छोटी सी क्लिप चलाते हैं और ये आते हैं fair use के अंदर, ये आते हैं disclaimer, और ये जो एक्ट copyright एक्ट आप जो बताते हो वो इसके अंदर आते हैं कि आप ये वीडियोस आप चला रहे हो और इसमें वो बंदा रिएक्शन दे रहा है। आपने बहुत सारे रिएक्शन चैनल्स भी देखे होंगे कि छोटी सी क्लिप चला लेते हैं, कॉमेडी वीडियोस की क्लिप चला देते हैं और साइड में वो बैठे रहते हैं और उसके ऊपर हंसते रहते हैं और रिएक्शन देते रहते हैं। तो उनका क्या है, उनका चैनल भी मोनिटाइज हो जाता है और वो बहुत सारी अर्निंग कमा लेते हैं, ठीक है। और वो इसीलिए कमाते हैं क्योंकि वो disclaimer डाल देते हैं और ये बताते हैं कि ये हम ये fair use के लिए कर रहे हैं। तो ऐसे भी होते हैं। तो ये सेक्शन, ये एक्ट, ये इसी के काम आते हैं। लेकिन आप किसी का भी सॉन्ग, किसी का भी वीडियोस उठा के अपने वीडियोस में डाल देते हो और अपना खुद का कुछ भी कंटेंट नहीं होता, ना आपका फेस होता है, ना आपका कोई कुछ ऐसी एक्टिविटी होती है, आपके या खुद का कुछ कंटेंट होता है, कुछ भी नहीं होता, पूरा का पूरा वीडियो आप डाल देते हो, पूरा का पूरा सॉन्ग उठा के डाल देते हो, तो वो बंदे को पता चलेगा तो वो आपको स्ट्राइक देगा ही देगा। तो दोस्तों disclaimer का मतलब ही ये होता है कि आप अगर कोई चीज़ यूज़ करना चाहते हो एक एजुकेशन पर्पस के लिए आप यूज़ करना चाहते हो तो आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है, उसमें कोई वांदा नहीं है। लेकिन आप बिना पूछे किसी के सॉन्ग्स, किसी के वीडियोस उठा के अपने वीडियोस में नहीं डाल सकते, ये बात आप ध्यान में रखें। तो दोस्तों मैं एक और चीज़ आपको समझा दूं कि आप लोग रोस्टेड वीडियोस भी देखते हो, ठीक है, तो रोस्टेड में भी उसमें fair use disclaimer डाल देते हो, तो रोस्टेड करना कहाँ से fair use हो गया, वो तो शायद गलत ही है। और बहुत सारे चैनल्स ऐसे भी है जो बहुत रोस्टेड करते हैं, ठीक है। और दूसरा एक और चीज़ के दोस्तों, आप लोग किसी की डिसेबिलिटी यानी कि बंदा अपाहिज हो उसके ऊपर मजाक कर रहे हो, या मैंने एक यूट्यूबर्स को बोलते हुए सुना था कि लोग ऐसे भी होते हैं कि किसी की डिसेबिलिटी वो बेचारा हकला हकला के बोलता है, वो YouTube पे रेगुलर मेहनत भी कर रहा है, ठीक है, पर हकला हकला के बोलता है, लेकिन कुछ कुछ रिएक्शन चैनल ऐसे हैं कि उसका भी मजाक बनाते हैं, ठीक है। तो दोस्तों ऐसा मत कीजिए, ये बहुत गलत है। और नीचे disclaimer में भी डाल देते हो कि ये fair use है नहीं, ये फलाना ढिमकाना, तो ऐसा मत कीजिए, ठीक है। बंदा अगर मेहनत कर रहा है और वो उसकी प्रॉब्लम है, वो शायद उसके पास जॉब नहीं है, कुछ नहीं है, या उसकी कोई प्रॉब्लम है और फिर भी वो YouTube पे मेहनत कर रहा है, तो वो बंदा आप उसके ऊपर रिएक्शन मत कीजिए, क्योंकि ऐसा बहुत ख़राब लगता है। क्योंकि मैंने एक यूट्यूबर से सुना था तो मैंने सोचा मेरे वीडियोस में भी थोड़ा बहुत मैं बता दूँ कि ऐसा भी कोई मजाक करता है किसी के ऊपर। और दोस्तों किसी का रोस्टेड करना वो भी एक fair use में नहीं आता। आप भले डिस्क्रिप्शन में disclaimer डाल देते हो, बट वो भी किसी का किसी के बारे में कोई बंदा का अपना वर्क दिखाता, टैलेंट दिखाता, लेकिन आप इतने गाली गलोच, माँ बहन की गालियाँ देते हो उसमें वीडियोस के अंदर, तो ऐसा भी बिल्कुल भी मत कीजिए, ठीक है। और किसी का मजाक या रोस्टेड ऐसा बिल्कुल भी मत कीजिए, बहुत ही ख़राब है। और disclaimer में भी आप fair use करके डाल देते हो, तो ऐसा बिल्कुल भी मत कीजिए, ठीक है। अब मुझे उम्मीद है कि आपको disclaimer और fair use के बारे में अच्छी तरह समझ गया है। बहुत सारे लोगों के दिल में इतना वो करके रखे कि भाई अगर आप disclaimer डाल दोगे तो आपका स्ट्राइक नहीं आएगा, तो मेरा भाई ऐसा मिसगाइड किसको भी मत करना, ठीक है। अगर disclaimer डालने के बाद भी आपका स्ट्राइक आ गया, फिर आपका चैनल आप फिर काफ़ी अच्छी मेहनत कर रहे हो, बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हो और किसी ने आपको मिसगाइड कर दिया तो नुकसान आपका होगा। इसके लिए किसी के भी मिसगाइड पे आप बिल्कुल भी मत जाइए कि भाई disclaimer डालने से आपका copyright स्ट्राइक नहीं आएगा, ऐसा सोचना भी नहीं आ सकता है, ठीक है। disclaimer का मैंने क्लियरली आपको समझा था कि disclaimer का मतलब एक्चुअल में क्या होता है और fair use क्यों यूज़ कर सकते हैं। अगर आप एजुकेशन और सही तरीके से fair use के लिए यूज़ करोगे तो आपको disclaimer का फ़ायदा होगा, ठीक है। वो copyright एक्ट आपको काम आएगा, ठीक है। किसी को fair use यानी एजुकेशन पर्पस या कोई अच्छे इसके लिए fair use के लिए आप यूज़ करना चाहते हो, छोटी सी क्लिप आप बता सकते हो, तो वो एक fair use है। बट आप पूरा के पूरा चले होगे और वो भी छोटी सी भी क्लिप आपको कैसे यूज़ करनी है, साइड में रख के करनी है, और पूरा के पूरा आपको 75% आपका फेस, आपका चेहरा या आपकी वीडियोस होनी चाहिए, ठीक है। और जिसका आप यूज़ कर रहे हैं वो छोटा सा क्लिप आपका होना चाहिए, जैसे कि आपने रिएक्शन चैनल्स का भी आपने देखा होगा, ठीक है। ये होता है fair use. तो दोस्तों यहाँ पे देखिए साइड में लिखा हुआ भी है, ये copyright में खुद ही लिखा हुआ है कि fair use and personal tips, यानी रिएक्शन चैनल यही हो गया कि वो उनका पर्सनल टिप्स बता रहे हैं उस वीडियो के थ्रू, ठीक है, समझ गए। अब मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया है कि disclaimer एक्चुअल में क्या है और ये कानून क्यों बना है। तो दोस्तों अगर समझ में आ गया तो मेरा चैनल Anam Logic को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन का बटन दबा दीजिए ताकि जब भी मैं कोई ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो लेके आऊँ तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.